नमस्कार दोस्त, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दोस्त कि ये ग्रुप सतहत्तर का मतलब क्या है। ये जो टॉपिक है ऐसे तो B A political science B A programme के अंदर ये टॉपिक है जिसका नाम है Understand Globalization. इसमें दोस्त ये क्वेश्चन आता है एक टॉपिक के अंदर कि ग्रुप जो सतहत्तर है ये क्या है, वो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। तो दोस्त आज के इस क्लास में मैं इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूँ। बाकी आप जनरल पर्पज से भी इस वीडियो को देख सकते हो, जिसमें आपको अगर जानना है आपको कि ग्रुप सतहत्तर क्या है। ठीक है दोस्त, सिक्स सेमेस्टर का ऐसा टॉपिक है ये B A programme political science understanding globalization. चलिए तो आज इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि नाम को नाम से पता चल रहा है आपको, ग्रुप यानी कि एक ऐसा समूह है जिसके अंदर टोटल सतहत्तर कंट्रीज़ ने मिलकर इसको फाउंड यानी कि इसको बनाया है। आज बेशक इसमें दोस्तों लगभग ज़्यादा कंट्री हो चुके हैं, लेकिन इसको बनाने वाले टोटल सतहत्तर ही कंट्रीज़ थे, इसलिए इसका नाम सतहत्तर यानी कि ग्रुप सतहत्तर रख दिया गया। जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा कि ग्रुप जी सेवन कंट्रीज़ है, है ना, तो अलग अलग नाम है ना, जी ट्वेंटी है। तो जब भी जो फाउंडर कंट्रीज़ होते हैं तो उन्हीं कंट्रीज़ के नाम पे उसका नाम रख दिया जाता है, ताकि है ना कि कैसे रिकॉग्नाइज उसको कर दिया जाता है उसी नाम से। तो आज की इस क्लास में हम बात करने वाले ग्रुप सतहत्तर के बारे में। जैसे कि एग्जाम में आपका जो क्वेश्चन आएगा, जैसा कि पूछा जाएगा, आपको मैं एक फॉर्मेट बता देता हूँ पूरा। देखिए क्वेश्चन क्या है कि what is group seventy seven यानी G 77, पहला तो आपको ये पूछा जाएगा, and discuss the role of G seventy seven in protecting the interest of developing nations, यानी कि ये बनाया ही उन देशों के लिए था या उन देशों के द्वारा ही दोस्तों बनाया गया था जो developing nations थे, यानी कि जो विकासशील देश थे। अभी दोस्त जो यहाँ पे आपको बताऊंगा वो लिखा हुआ तो इंग्लिश मीडियम में है, बट मैं हिंदी में आपको बता रहा हूँ, तो जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो भी इसको अच्छे से समझना। चलिए दोस्तों, तो अब हम एक बार पहले देखते हैं छोटा सा इंट्रोडक्शन। देखो जो ग्रुप सतहत्तर जो है कि दोस्तों यूनाइटेड नेशंस के द्वारा बनाया गया, जिसके अंदर लगभग एक सौ चौंतीस डेवलपिंग कंट्रीज शामिल हैं। डेवलपिंग कंट्रीज वो कंट्रीज है जिनका भी विकास नहीं हुआ है और विकास करना बाकी है। जैसे एशिया के कंट्रीज, साउथ एशियन कंट्रीज हो गए, है ना, अफ्रीकन कंट्रीज हो गए, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हो गए। तो ये ऐसे कंट्रीज जहाँ पे अभी डेवलपिंग कंट्रीज है, जिनको दोस्तों हम नैम कंट्रीज भी कहते हैं। नैम कंट्रीज मोस्टली कंट्रीज दोस्त जो नैम के हैं वो भी इसके अंदर ज्वाइन हुए पड़े हैं। जैसे कि इंडिया भी ग्रुप सतहत्तर का मेंबर है, पाकिस्तान भी ग्रुप सतहत्तर का मेंबर है, लेकिन पाकिस्तान तो नैम में तो है नहीं भाई, ठीक है। लेकिन मोस्टली कंट्रीज में नैम यानी कि गुट निरपेक्ष जो आंदोलन था, नॉन अलाइज मूवमेंट, उसके मोस्टली कंट्री भी ग्रुप सतहत्तर में ज्वाइन है, ठीक है। और कुछ नहीं भी हैं, जैसे पाकिस्तान नहीं है नैम के अंदर, लेकिन दोस्तों ग्रुप सतहत्तर में पाकिस्तान है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि ये बनाया ही इसलिए गया था ताकि जो इसके मेंबर्स स्टेट होंगे, जैसे कि सतहत्तर मेंबर थे उस टाइम, तो आपस में मिलके इकोनॉमिक इंटरेस्ट, that means आपस में आर्थिक सहायता प्रदान कर सके।
यानी कि दोस्त आर्थिक लेन देन, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के द्वारा अपने देश के जी डी पी को ग्रोथ करना, पर कैपिटा इनकम को इंक्रीज करना, देश के अल्टीमेटली विकास करना, ये दोस्त इसका मेन फोकस था, यानी कि इकोनॉमिक सेक्टर पे मेन फोकस था इसका। तो जो मेन पर्पस हम कह सकते हैं जो developing nations को प्रमोट करना है इकोनॉमिक इंटरेस्ट, यानी कि जो उनकी आर्थिक हित है, एक देश की आर्थिक हित क्या है, that means एक देश की आर्थिक ज़रूरत क्या है, उसको पूरा करना ही एक ग्रुप सतहत्तर जो कंट्रीज है उनका मेन पर्पस था। क्लियर है, और आज इस टाइम भी है। अब बात करते हैं इसका ओरिजिन कब और किस तरीके से हुआ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये जो G 77 जिसका फुल नाम है group seventy group of seventy seven, ये फाउंड किया गया था पंद्रह जून नाइनटीन सिक्सटी फोर के अंदर। जब उस टाइम इसको बनाया गया तो टोटल सतहत्तर कंट्रीज जो कि डेवलपिंग नेशन के कंट्री थे, एशियन, अफ्रीकन, लैटिन अमेरिकन के जो डेवलपिंग है कंट्री दोस्त, आप देख सकते हो यहाँ पे टाइम कौन सा है, सिक्सटी फोर का है, जब जब कोल्ड वॉर चल रहा था। और कोल्ड वॉर के टाइम ही एक ऐसा दौर था जब दोनों ग्रुपों से अलग रहते हुए अपने आप को विकास करना है, है ना, अपने डेवलपिंग कंट्रीज का जो टैग लगा पड़ा है हमें उसको हटाना है। और देश में जो पर कैपिटा इनकम है, जी डी पी का ग्रोथ है लोगों में दोस्त, हेल्थ, डिफेंस, एजुकेशन, इन सब पे इंफ्रास्ट्रक्चर पे पैसा खर्च करके अपने डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर लोगों को रोजगार देना है। तो ये सिक्सटी फोर के टाइम पे बनाया गया दोस्त। और इस टाइम पता है आपको वियतनाम वॉर चल रहा था, अमेरिका वियतनाम वॉर में था, रसिया और कहीं ना कहीं दोस्त कह सकते हो तो पूरी दुनिया यू एस एस आर और यू एस ए ग्रुप में डिवाइडेड थी। तो इस टाइम जो ग्रुप सतहत्तर बनाई गई उसका मेन पर्पस यही था कि जो developing nations है, जो विकासशील कंट्रीज हैं, उनके नेशनल इंटरेस्ट को, उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को दुनिया के मंच पर रखा जा सके और उस टॉपिक पर बात की जा सके। तो इस टाइम जब ये बनाया गया दोस्त पंद्रह जून नाइनटीन सिक्सटी फोर को, तो टोटल जो कंट्रीज जो सिग्नेचर करने वाले थे इसके चार्टर पे, इसके कानून पे, वो टोटल सतहत्तर कंट्रीज ही थे। तो उसी के नाम पर इसका नाम रख दिया गया joint declaration of the seventy seven countries, और उसी के नाम पर दोस्तों इसको कह दिया गया G 77, ठीक है, ग्रुप ऑफ सेवेंटी सेवन। तो अब इस टाइम इनको जब बनाया गया दोस्त, तो एक कॉन्फ्रेंस चल रहा था जो कि अंकटाड का था। अंकटाड आपको पता है, इसका फुल फॉर्म है the United Nations Conference on Trade and Development. ये दोस्त एक ऐसी एजेंसी है यू एन ओ की जो दुनिया भर के अंदर ट्रेड और डेवलपमेंट के ऊपर रिपोर्ट और उसके ऊपर दोस्तों पॉलिसीज़ बनाती है। जैसे कि नाइनटीन सेवेंटी टू के अंदर अंकटाड के द्वारा एक रिपोर्ट सौंपी गई थी जिसका नाम था a new trade policy for development. और इस पॉलिसी का नाम ही ये था कि जो विकासशील कंट्री है, जो developing nations है, उनको अपने नेशनल इंटरेस्ट के साथ जो उनकी इकोनॉमिक इंटरेस्ट है उसको वेस्टर्न कंट्री जो डेवलप्ड कंट्री है उनके सामने रखा जाए और विश्व के फाइनेंशियल मंच के ऊपर डेवलपिंग कंट्रीज़ का इंपॉर्टेंस भी उस तरीके से ही हो जैसे डेवलप्ड कंट्रीज़ का है। ठीक है, तो ये जो है ना, ये जो फासला बना हुआ है विकासशील और विकसित कंट्री का, आपस में सहयोग की बात कही गई कि अगर विकसित कंट्री सहयोग करेंगे, कोऑपरेशन करेंगे विकासशील देशों का, तो जाहिर सी बात है कि उनको हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों तो अंकटाड के द्वारा जिनेवा के अंदर ये मीटिंग हेल्ड की गई और फाइनली पंद्रह जून नाइनटीन सिक्सटी फोर को सतहत्तर कंट्रीज़ के जो सिग्नेचर्स हैं उनके बाद ये बना, ठीक है। जो इनका फर्स्ट जो मीटिंग हुआ दोस्त ग्रुप सतहत्तर का, वो अल्जीरिया के अंदर नाइनटीन सिक्सटी सेवन में हुआ था। और जो इसका चार्टर है उसके ऊपर मतलब कि फाइनली बात की गई थी। और चार्टर चार्टर मतलब होता है कानून, प्रिंसिपल्स, जिस प्रिंसिपल के ऊपर ये पूरा मतलब कि G 77 जो ग्रुप है वो चलने वाला है, ठीक है। चार्टर मतलब आप कह सकते हो कि एक तरीके से है ना, जैसे हमारे कुछ सिद्धांत होते हैं, हमारे कुछ प्रिंसिपल होते हैं, तो कुछ ऐसा ही प्रिंसिपल, ठीक है। तो चार्टर बनाया गया कहाँ पे, अल्जीरिया के अंदर। अल्जीरिया दोस्त अफ्रीका का एक कंट्री है, एंड नॉर्थ में आता है ये अल्जीरिया, अफ्रीका के नॉर्थ में पड़ता है ये, ठीक है। अल्जीरिया दोस्तों इस टाइम जो फ्रांस है, फ्रांस का दोस्तों गुलाम हुआ करता था अल्जीरिया, तो अल्जीरिया में ही हुआ ये नाइनटीन सिक्सटी सेवन के अंदर ये मीटिंग। क्लियर है। चलिए, एंड इसके और भी जो आप कह सकते हो कि जो चार्टर्स में जो भी अमेंडमेंट की गई, कुछ और नियम पॉलिसीज बनाई गई, ये काफ़ी जगह दोस्तों इसकी मीटिंग हुई, जैसे कि रोम में मीटिंग हुई, वियना में हुई, पेरिस में हुई, नैरोबी में हुई, है ना, वाशिंगटन में हुई। तो जगह जगह पे हर बार इनकी दोस्तों एवरी ईयर्स इनकी मीटिंग होती रही है। और इन मीटिंग्स के अंदर इन टॉपिक्स पे डेवलपिंग कंट्रीज़ की जो मेन इशूज़ है उन टॉपिक पर बात किया जाता रहा है, ठीक है। मेनली दोस्तों आज अगर देखा जाए तो ग्रुप सतहत्तर के जो मेंबर्स स्टेट हैं अब उनकी संख्या इंक्रीज़ हो गई है, अब वन थर्टी थ्री हो चुकी है, एक सौ तैंतीस कंट्रीज दोस्तों इसके अंदर हैं जिन्होंने, लेकिन ऐसा नहीं है कि दोस्त अगर एक सौ तैंतीस कंट्री हो गए तो इसका नाम अब ग्रुप वन थर्टी थ्री कर दिया जाए। इसका नाम अभी भी G 77 इसलिए है ताकि जो इसके हिस्टोरिक मेंबर थे, जो हिस्टोरिकल दोस्त जो सिग्निफिकेंस था इसका वो बरकरार रहे, क्योंकि जब इसका सिग्नेचर किया गया था, जब ये बना था टोटल नाइनटीन सिक्सटी फोर में, तो उस टाइम सेवेंटी सेवन मेंबर थे, इसलिए इसका नाम चेंज ना करके सेवेंटी सेवन ही रख दिया गया है और अभी यही चल रहा है। बट इसके अंदर मेंबर इस टाइम करंट में वन थर्टी थ्री मेंबर्स हैं। इसके ऑब्जेक्टिव क्या है ये देखते हैं। देखो मेन ऑब्जेक्टिव इसका है डेवलपिंग कंट्री जो भी विकास कर रहे हैं अपना अपना इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, हेल्थ पे, डिफेंस पे, एजुकेशन पे, एग्रीकल्चर पे दोस्त, है ना। क्योंकि अगर ज़्यादातर देखोगे आप जो एशियन कंट्री हैं और जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं और जो लेटिन अमेरिकन कंट्रीज़ है दोस्त, जैसे कि मैक्सिको वगैरह हो गया, है ना, ब्राज़ील वगैरह हो गया, ये ज़्यादातर अपने देश के अंदर उन बीमारियों से अभी जूझ रहे हैं दोस्त। जैसे कि आप सिविल वॉर देख लीजिए आप कहीं ना कहीं है, एंड ये रोज़गार की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पे, एम्प्लॉयमेंट की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, हेल्थ के बारे में, एजुकेशन, डिफेंस, वुमेन्स एम्पावरमेंट, बहुत दोस्तों यहाँ पे दिक्कत है। तो मेनली इन्हीं चीज़ों के ऊपर बेसिकली इनका एक फोकस रहा है कि डेवलपिंग जो कंट्रीज़ हैं उनमें कलेक्टिव इंटरेस्ट होना चाहिए, यानी कि आपस में मिलजुल कर हम एक दूसरे कंट्री की हेल्प करेंगे और जितना हमसे बनेगा उन कंट्रियों की हेल्प करेंगे और जितना उस कंट्री से बनेगा वो हमारी हेल्प करेगा। तो हम कह सकते हैं तो उसके good relationship between the developing world at the large through economic and techno क्या है दोस्त, टेक्निकल कोऑपरेशन, यानी कि इकोनॉमिक और टेक्निकल कोऑपरेशन इनका एक मेन ऑब्जेक्टिव रहा है सभी देशों के बीच जो ग्रुप सतहत्तर के मेंबर हैं। स्ट्रक्चर क्या है, देखो जितने भी मिनिस्टर्स ऑफ फॉरेन अफेयर्स होते हैं सभी मेंबर स्टेट के जितने भी इसके मेंबर हैं वो सब के सब इसके एक मेंबर होते हैं जो डिसीजन मेकिंग का काम करते हैं। एग्जाम्पल के बताता हूँ, मान लो दोस्तों इंडिया है, इंडिया के जो मिनिस्टर्स ऑफ फॉरेन अफेयर्स होंगे, जैसे कि दोस्तों एस जयशंकर हैं इस टाइम भारत के विदेश मंत्री, जो फॉरेन अफेयर्स होंगे मिनिस्टर्स वो सब के सब इसके मेंबर होंगे वो, और वो क्या करेंगे दोस्त, यानी कि जब भी इसकी मीटिंग होगी तो वो सब के सब इस मीटिंग में जाएंगे और मीटिंग में जाने के बाद जो भी डिसीजन लेना होगा तो सभी कंट्री के विदेश मंत्री यानी फॉरेन मिनिस्टर्स आएंगे और उस फॉरेन मिनिस्टर्स के द्वारा एक मीटिंग हेल्ड की जाती है। जितने भी सभी कंट्री जो हैं G 77 के वो आएंगे, उसके बाद डिसीजन लिया जाएगा किसी भी मेंबर लेना हो तो। फाइनली जो इसका जो एनुअल मीटिंग होता है यानी कि इस साल में एक बार दोस्तों इसकी मीटिंग होती है ग्रुप सेवेंटी सेवन की, तो उसमें सभी देशों के फाइनेंस मिनिस्टर एंड दोस्त उनका भी एक रोल होता है, फाइनेंस का भी रोल, ठीक है। लेकिन इससे पहले जो यानी कि जो फॉरेन मिनिस्टर्स होते हैं वो सब के सब जाते हैं इसके अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं हम ये जो डिसीजन मेकिंग का काम होता है इसके अंदर ग्रुप सेवेंटी सेवन के अंदर, वो तो सभी फॉरेन मिनिस्टर्स तो जाते ही जाते हैं, लेकिन इसके अंदर दोस्त एक चेयर पर मेन होता है, एक चेयर में ये आप कह सकते हैं कि स्पोक पर्सन जिसको हम अध्यक्ष कहते हैं, स्पीकर कह सकते हैं उसको हम, जो टोटली इसको कंट्रोल करता है, ठीक है दोस्त। तो समय समय पे सभी स्टेट इसके अंदर चेंज रहते होते रहते हैं। अफ्रीका इसमें ऐसे चलता है, इसका मतलब जो रोटेट होते रहता है। पहले अगर अफ्रीका से एक बंदा इसका चेयरमैन बना है, उसके बाद एशिया से एक बंदा बनेगा, उसके बाद लैटिन अमेरिका से बनेगा और एक कैरेबियन जो द्वीप है हमारा कैरेबियन आइलैंड, उससे एक बंदा बनेगा, ठीक है। तो एवरी ईयर मतलब कि इस तरीके से अलग अलग जो कॉन्टिनेंट है उनसे बन बनना कंपलसरी होता है, ठीक है। अब बात करते हैं फाइनेंस की। देखो अब अब इसमें क्या होता है कि जो ग्रुप सेवेंटी सेवन है ग्रुप, इसका कोई अपना तो फाइनेंस स्ट्रक्चर है नहीं कि इसके पास अपना कोई पैसा हो। तो सभी कंट्री के दो जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, आप कह सकते हो कि उस कंट्री के सभी जितने भी इसके मेंबर स्टेट हैं, जैसे कि मान लो कि इस टाइम एक सौ तैंतीस स्टेट हैं इसके मेंबर स्टेट, तो सभी कंट्री अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं एज अ मेंबर स्टेट, ठीक है। यानी कह सकते हो कि डोनेशन देते हैं, जैसे कि यू एन ओ के पास अपना कुछ भी नहीं है, है ना, तो यू एन ओ में डोनेशन देते हैं। वैसे ही same group seventy seven countries के लोग भी, जितने भी कंट्रीज़ हैं वहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर के पास दोस्तों ये रोल होता है स्पेशली। तो वो क्या करते हैं, इनका अपना कंट्रीब्यूशन रहता है, तो जो भी कंट्री जितना जिनसे बनता है वो उसमें कंट्रीब्यूशन देते हैं अपना, ठीक है। तो जो भी रिलेवेंट जो डिसीजन होता है वो हो सकता है, क्योंकि बिना पैसे के कहाँ से काम चलेगा यार। बात करते हैं activities of the G seventy seven. देखो सबसे पहले जब ये एग्रीमेंट हुआ था तो एग्रीमेंट में यही कहा गया था कि जो G 77 के कंट्रीज़ है वो किसी पर्टिकुलर उस इशूज़ के ऊपर बात करेंगे और फाइनली उसके ऊपर डिसीजन लेंगे ताकि उसको हम जल्द से जल्द सॉल्व कर सकें। और उस टाइम का जो टाइम था जब कोल्ड वॉर चल रहा था, तो international economic cooperation and development की बात की गई, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहायता और विकास की बात की गई कि कैसे हम आपस में एक दूसरे को कोऑपरेट करें, क्योंकि नैम के कंट्रीज़ भी यही कर रहे थे। इसको बनाने का दो जरूरत ये पड़ा हमें कि कुछ ऐसे और भी कंट्रीज़ थे जो नैम में तो ज्वाइन नहीं होना चाहते थे, क्योंकि नैम का एक अलग मकसद था कि दोनों ग्रुप से अलग रहना है, है ना। लेकिन इस कंट्री में क्या था कि वो दोनों ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, बट फिर भी वो G 77 में भी ज्वाइन हो सकते हैं। यानी कि मान लो वो कोई कोल्ड वॉर चल रहा है दोस्त, है ना, और मान लो वो यू एस एस आर के ग्रुप के अंदर है, या मान लो कि वो यू एस ए ग्रुप में, जैसे कि दोस्त पाकिस्तान यू एस ए के ग्रुप में था, पता है आपको, है ना, कोल्ड वार के दौरान, तो पाकिस्तान G 77 के अंदर शामिल है, लेकिन पाकिस्तान पाकिस्तान नेम में शामिल नहीं। तो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हो आपकी नेम के होते हुए G 77 की क्या जरूरत पड़ गई। इसलिए जरूरत पड़ गई कि जो दोनों ग्रुप के मेंबर हैं तो वो कैसे इसमें शामिल हो सकते हैं, है ना। मान लो कि कोई नेम का कंट्री है वो इसमें कैसे शामिल होगा, क्योंकि भाई इन दोनों ग्रुप में तो शामिल है नहीं है कोई नेम का कंट्री, इसलिए तो G seventy seven बनाया गया कि जो इन दोनों ग्रुप में भी हैं, यू एस ए या यू एस एस आर के, वो भी G seventy seven में आ सकते हैं, क्योंकि जो इन दोनों ग्रुप में है वो नेम में शामिल जो ज्वाइन हो नहीं सकता, क्योंकि नेम का मतलब ये है कि दोनों ग्रुप से अलग रहना है। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ यहाँ पे हुई। तो इसमें ये बात की गई कि आपस में जो इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक कोऑपरेशन है और जो डेवलपमेंट है, हमें इसको प्रमोट करना है, चाहे पॉलिसी एंड एग्रीमेंट के थ्रू। अब दोस्त इसके लिए अगर कोई भी डिसएग्रीमेंट होता है, यानी कोई किसी से सहमत होता है, कोई किसी से असहमति होती है वहाँ पे, तो उन चीज़ों पे डिस्कस किया जाएगा। और दोस्त ये टाइम था कोल्ड वॉर का, तो इस टाइम मेनली जो फोकस था देशों का वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन पे था, ठीक है। लेकिन अगर देखा जाए तो यू एस और यू एस एस आर से यही चाहते थे कि कैसे हम दो जो छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं उनको हम अपने इन्फ्लुएंस में लेकर आ जाएँ, और यू एस ए इसमें पीछे नहीं रहा, ना चाहे यू एस चाहे यू एस एस आर हो गए तो। लेकिन दोस्त अल्टीमेटली जो हमारा इनडायरेक्टली जो सपोर्ट था वो यू एस एस आर के पास हुआ करता था, ठीक है। तो मेनली जो इनका एक्टिविटीज़ रहा है वो इम्प्रूव करना इकोनॉमिक को, है ना, एंड आपस में जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं इकोनॉमिक पावर बनने की पूरी कोशिश करना, आपस में कोऑपरेट करना, सभी कंट्रियों का सहयोग करना इकोनॉमिक मामले में, गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज करना, इकोनॉमिक मेनली जो इनका फोकस रहेगा वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पर रहेगा। क्योंकि जो जो थर्ड वर्ल्ड के जो कंट्रीज़ थे इस टाइम एक ग्लोबलाइजेशन की वजह से काफ़ी सारे मतलब कि प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, और थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ वो हैं जो नैम के कंट्रीज़ है, एक तरह से कह सकते हो आप, या जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, क्योंकि नैम में वही ज़्यादातर शामिल है जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है। बेशक इसका फाउंडर स्टेट दोस्तों इंडिया रहा है, ठीक है, तो डेवलपिंग कंट्रीज़ है। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ जो थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ है, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड में अमेरिका आता है, सेकंड वर्ल्ड के अंदर यू एस एस आर आता है, और थर्ड वर्ल्ड के अंदर डेवलपिंग कंट्रीज़ यानी जो विकासशील देश है वो आते हैं। तो इनके सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी ग्लोबलाइजेशन की, कैसे ये अपने आप को सफ़र कर पाए। क्योंकि दोस्तों ग्लोबलाइजेशन में एक्सचेंज तो हो जाएगा, मान लो इस कंट्री से हम अपना माल ले रहे हैं, लेकिन इन कंट्री के पास हम हम अपना क्या भेजेंगे। अब एक देश के अंदर उनके पास कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर या उनके पास कोई ऐसा रिसोर्सेज है जो एक दूसरे कंट्री को भेज सकते हैं वो, तो दोस्तों उस कंट्री की करेंसी यानी कि कह सकते हो कि इंटरनेशनल करेंसी हमारे पास आएगी जब एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट होगा। तो मेनली जो थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ थे इनके पास प्रॉब्लम थी ग्लोबलाइजेशन में कैसे ये सफ़र कर पाए, क्योंकि इस टाइम दोस्तों मेन प्रॉब्लम था ग्लोबलाइजेशन की वजह से आपस में सहयोग करना और विकास करना, मेन एक्टिविटीज़ थी दोस्तों इनकी। सेकंड एक्टिविटीज़ थी जो ऑयल इन the world की इकोनॉमी है, यानी कि जो तेल है दुनिया भर के देशों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो तेल को अपने आर्थिक अपनी इकोनॉमी को इतना मतलब दोस्तों इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया इसके अंदर, जिससे कि जो खाड़ी देश है ना, या अरब कंट्रीज़ जिसमें क्या है जो खाड़ी कंट्रीज स्पेशली, इराक, ईरान, सीरिया, सऊदी अरब हो गया दोस्त, रसिया हो गया। पता आपको कि इन सब के अंदर तेल निकलता है, है ना, कच्चा तेल। तो यहीं से इनका मेन रोल ये रहा कि जो ऑयल का है रोल वो इकोनॉमी में बहुत बड़ा रोल होता है, इसलिए इन कंट्री से अपने रिलेशंस हम इस तरीके से बनाएंगे ताकि हमें ऑयल भी सही से मिलता रहे। नेक्स्ट है दोस्त, हम जो ये खाई बनी हुई है ना हैप्स और हैप्स नोट की, यानी कि हैप्स नोट यानी कि संसाधन जिसके पास है और जो जिसके पास संसाधन नहीं है, रिसोर्सेज फुल और रिसोर्सेज लेस, इसलिए उन आपस में देशों की हम हेल्प करेंगे जिसमें जो खाई बनी हुई है अमीर और गरीब की वो ख़त्म हो सके। नेक्स्ट है इंटरनेशनल टेररिज्म। ये दुनिया भर के अंदर अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को ख़त्म करने की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद में सभी के सहयोग की बात करते हैं। एंड तो, तो ड्रग का जो ट्रैफिकिंग किया जाता है, है ना, जो ड्रग्स का वगैरह इलीगल है ना, उन सबको ये ख़त्म करने, उन सबको प्रमोट ना करने की बात करते हैं। तो इनकी ये मेन एक्टिविटीज़ है। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि इसमें एक छोटा शॉर्ट नोट इसके ऊपर आ जाता है। दोस्त ये जो मैं पीडीएफ आपको दिखा रहा हूँ इसके लिंक के नीचे मैंने एक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। हिंदी मीडियम में भी दोस्त बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी वर्ड में यहाँ पे लिखा है मैंने, तो और इंग्लिश मीडियम में भी आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। चलिए दोस्तों, तो ये वीडियो इतनी ही है, क्लास में मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। चैनल पर नहीं तो दोस्त प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए। जय हिंद, जय भारत।